नमस्कार परणाम हम के सहरे लल्यादों सबके गोड़ चुके गोड़ लगता नहीं जितना भी लोग हमके प्यार करे ला और जे हमके अपने असिरबाद में रख लेबा बस बहुत दिन से एक तकलीफ बा कि के हूँ के गाली दे दे हल के हूँ के कुछ बोल दे हल के हूँ के कुछ कहा दे हल भासा के गों इंडिस्टरी बा हर मैं भासा के एक इनदिस्टरी बा रहर लागत था की ज्यादा समझदार हमिंके वजबूरी के ही लोग बा कि हर बात के का दे वैं कि हाँ के खाती कुछ गा दे कि वैं कि आ कि क Oופqu Komopen इंदिस्टरी क जाहां कि आप हमारा सपोर्ट करिये हम आपके साथ हैं और आप मुझे प्यार करते हैं ये मेरे लिए शोभागी की बात है बट आप मेरे सपोर्ट के लिए आप प्लीज किसी को गाली ना दे और किसी को भला बुरा ना करे और एक और चीज में सब को बता देना चाहता हूँ, जितने भी निवे रिपोर्टर, चाहिए हो मेरे सपोर्टर के हो, या मेरा बुराई करने वाले लोग है, मैं सबसे पहले किलियर बता देता हूँ, कहा है हो मेरा कागज? एक बार दिखा दो सब को, मेरे खिलाब और मेरे ल बाते बोल रहे हूंगा। सब के लिए।्पमीं कोई भी आदमी मेरे खिलाव अगर कोई भी चीज मेरे नाम से अगर उसने चैनल को या मेरे नीज बनाया मेरे फोटो डाल करने विजबने तो मैं पूरे खंदान को बाट लगा सकता हूं यह दिख रहा होगा यह भारत सरकार का है यह भारत सरकार का है जिसको नहीं दिख रहा है भाई देख लेना एक बड़ियां से देख लेना जो पड़े लिखे हो देख लेंगे और ऐसे मैं इसको पब्लिक पब् ला हूँ तो मैं आप सब से request कर रहा हूँ चाहे जो भी है और जो भी मेरे पर कोई भी negative news जो भी बनाया बहुत प्यार करूंगा उसको इतना प्यार करूंगा कि साहिद उस मेरे प्यार से तबाह हो जाएगा ये इस चाहे वो कोई भी हो आप हमें प्यार करते हो, अच्छा लगता है, हम भी आपको बहुत प्यार करते हैं, हर आदमी के सपोर्ट में मैं खड़ा होता हूँ, मजबूरी हो जाए तो भी मैं खड़ा रहता हूँ, अगर खुश में हैं तभी मैं आपके साथ रहता हूँ, मैं हर वक्त आपके साथ रहन मेरे खिलाब कोई भी निवज हो, चाहे वो कोई भी होगा, मेरा फोटो डालने से पहले और मेरा नाम लेने से पहले, एक बार परमिशन प्लीज ले लेना, नहीं तो मैं चाइनल को कहा लेके जाओंगा उसका अंदाजा आपको भी नहीं होगा, आपके चाइनल को उड़ाने म मुझे इतना टाइम नहीं लगेगा और पूरे खंदान को घसेट दूँगा मैं, तो एक किलियर जान लो कि मैं पहले आप सबको अगाज कर रहा हूं, और ये आज से नहीं मेरे पास दो महिना पहले से पढ़ा हुआ है, मेरा नाम लेकर, कोई भी लाइव आकर और फालतु गिरी किया, फालतु बाते की, चाहिए वो किसी के लिए भी किया, मैं बरदास नहीं करूँगा आपको किलियर बता रहा हूं आपसे, क्योंकि अब बहुत हो गया, बहुत सारी इंडिस्टी है लेकि इतना कचड़ा किसी इंडिस्टी में नहीं होता है, तो मैं आप सब सरी क इवेश्ट कर रहा हूं, या तो आप सुधर जाएं, नहीं तो हम बिगड़ जाएंगे, तो सायथ बहुत बुरा होगा, और हम बिगड़ चुके हैं, आप हम बिगड़ चुके हैं, आपको लगता होगा, कि हम सुधरे हैं, तो हम सुधरे इतने भी हम सीधे नहीं हैं, कि आ दुनिया का कोई भी आदमी हो, तो जब इस वर शिशुपाल के सौ गलतिया माफ करके 101 हुआ तो हो गया ना काम उसका खेला हो गया, उसी तरह अब मुझे भी लग रहा है कि मुझे बताना पड़ेगा, मैं आपने जो मुझे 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 करते हैं, मैं उनसे भी रिक रखो, लेकि उसका तरीका रखो, उसकी सलिंता रखो, किसी को मा बहन की गाली देने की कोई जरूरत नहीं है, और हाँ, अगर कोई भी मेरा फैन, आपको गाली दे रहा है, तो आपको कोई हक नहीं है कि आप मुझे गाली दो, ये पहले किलियर ये भी कह रहा हूँ आपको, आप उसे निप्टो ना, मुझे कोई दिकत नहीं है भाई, जो जैसा करता है बस आप भरेगा, लेकि अगर आपको कोई दूसरा आदमी गाली दे रहा है और आप मुझे बरसोगे ना तो, क्या करू मैं यार, अब कितना प्यार करूँगा आपको भी पता है, कि बहुत हो गया यार, यो कि ये चीजे बिल्कुल ठीक नहीं देती है, और आप सब को सोभा नहीं दे रही है, और हमें भी सोभा नहीं देती हम भजबुरी समाज को आगे बढ़ाने की कोशिस कर रहे हैं, हम भजबुरी समाज के लिए अच्छा करने की कोशिस कर रहे हैं, लेकि हम ऐसे थोड़ी करेंगे, भजबुरी समाज को आगे बढ़ाने के लिए हम किसी को गाली दे देंगे, किसी के लिए गाना गाएंगे, किसी को बैइजत कर देंगे, यह तो सभयाता नहीं है हमारे बतु से तकलिफ हुई है तो अिस सोचल मेडिया को मतलब जूजब कर दोगे यह वियं किसी के लिए भी अच्छी यह बातें करने के लिए खिल स्प्ट equis कि आप अधिटे principle चलाने आता है कि नहीं आता है कुछ इलिंग कर औंड यह आ तो उसके नीचे आप गालियां भर देते हो, मैं किलियर बोलता हूँ, कामेंट करने वालों के लिए भी वह उसका तरीका है, सलिंता है, अच्छी बाते करके भी आप किसी को समझा सकते हो, कोई जरूरी नहीं है कि आप किसी को गाली दे कर समझाओ, मैं सबसे इक बात बोल रह ही नहीं, पूरे खंदान को लपिट दूँगा, एक किलियर आप जान लिजिए, आप से हाथ जोड़के परातना करता हूँ, कि मेरा फोटो, मेरा नाम, किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपने अगर इउच किया, तो without मेरे परमिशन आप नहीं कर सकते, अगर किये, तो इतने दूर तक लेके जाऊंगा, कि सायद आपको अंदाजा नहीं होगा, आपके सपोर्ट में दुनिया का कोई भी आदमी खड़ा हो जाए ना, उसके लिए भी हम पीछे नहीं अटेंगे, आप जिसको सपोर्ट वो उतारना है, उतारना, मुझे दिकत नहीं उससे, आपको सपो हो हूँ, और हजार कमेंट्स में से और हजार रिपोटरों में से दो, चारी, पांच लोग रिपोटर हैंना, कि अपनी रोटी सेखने के लिए किसी को कुछ भी बोल देते हैं, तो मैं किलियर गोल रहा हूँ, कि अपने नाम, किसारी, किसारी लाल, यादो, ये तीन चीजे एसी है, खैसारी, ये चार चीज है ऐसी है, जिसको मैंने अपने नाम से बिहार सरकार से जारिष्टाट कराया हूँ, और इंडियन गर्मेंट से ये अलड़ेडी मैं जारिष्टाट कराया हूँ, मैं नहीं बोलना चाहता था, लेकि आप मुझे लगता है कि बोलना पड़ेग किसी ने भी अगर मेरा नाम मेरा फोटो या मेरी आवाज कुछ भी अगर आपने डाला फेस्बूक पे without permission तो बेटा इतना दूर ले जाओंगा कि सायद अंदाजा आपको नहीं होगा आप किस कोने में छुपे रहोगे मुझे ढूंडने में टाइम और मुझे ढूंडने की जरुवत नहीं है वो परसासन ढूंड लेगा मैं कोई गुंडा बदमास नहीं हूँ जे मैं आपके साथ लड़ जाओंगा मैं लड़ूंगा नहीं और मैं आउल्ड़ी हर बिहार के सारे जिला के पास ये पहुँच कि बेडाउट पर्मीशन मेरे अगर कोई भी आता है तो मेरा स्रिप आपके पास एक लेटर जाना चाहिए और किसी भी जीला में कोई भी मेरा लड़का जाकर आपके पास दर्ज करा सकता है ताकि आप भी ये ना कहो कि हांखे सारी की पर्मीशन लेने की जरुवत है जी नह हम क्यों करें हम तो फिर हम किसलिए हम इंसान नहीं है जी हमें कोई गाली दे देगा हमें कोई बात हमें कुछ भी बोल देगा कोई कुछ भी कह देगा हमारा भी सेल्फ रिस्पेक्ट है भाई हम भी इंसान है ऐसे थोड़ी है जो हम नागरिक नहीं है तो हमारा एक दैत तो बनता है आप सब को समझाना मैं समझा रहा हूँ किया तो आप समझ जाईए और आप सुधर जाईए नहीं तो मैं बिगड़ जाऊंगा तो सायद वहुत बुरा होगा हर आदमी की मा और बहन एक समान होती है सब की में लिए बोल रहा हूँ सब के लिए ये बाते हैं without permission किसी को allow नहीं है कि मेरे बारे में आप बोलो मेरे बारे में कोई भी आदमी negative बोलेगा कोई भी आदमी अगर कुछ बोलेगा मैं अब इतने दूर तक लेके जाऊंगा कि मैं सिर्फ उसको ही नहीं माई, बाप भाउजाई, भाई सब जाने क्यातना अंदर लेके जाइब कि फिर जीवन बिता दे तरलो के अगर हम अपने आपको बनाने के लिए दीनो रात अपने शरीर से लेकर अपने दिमाग से लेकर अपने परिवार से दूर है कि अपने आपको बढ़ा करने के लिए मैं जब इतना कर सकता हूँ तो किसी पे ना 2-4-5-10-20 लख रुपया खर्चा करें मैं मैं टाइम ना लगी यहो जान ला लो एक किलीर जान ला लो और आज से श्टार्ट बा जिसको भी मेरे बारे में बोलना है वो निगेटिब अगर बोल दिया मा कसम का करूँगा मैं उसका अंदाजा किसी को नहीं है कि हम अपने परतिष्ठा बचाने के लिए अपने परतिष्ठा दो पैसे कमाता हूँ इज़त से कमाता हूँ, मेहनत का दो रोटी कमाता हूँ, तो खाने दो मुझे, और सब को खाने दो, आप अपनी बाते रखो, आपको कोई नहीं रुकेगा, लेकि रखने का एक सैली होने चाहिए, रखने का तरीका, और हाँ, मेरे साथ किसी भी फैन का फोटो है, अगर वो फ आप इनको गाली दे दो, इनको बोल दो, इनको यह कह दो, उनको उकाद, ऐसा मेरा नेचर नहीं है, मुझे उतना वक्त नहीं है, तो इसलिए मैं किलियर बोल रहा हूँ, कि कोई जो भी मेरे फैन है भाई, आप अपनी बाते शलिंता के साथ रखिए, आप अपनी जो भी ब जोबतान आपको खुद ही करना पड़ेगा, गलत चीजों के लिए मैं किसी का सपोर्ट नहीं कर सकता, एक किलियर जान लिजी आप, चाहे वो कोई भी हो, मैं गलत चीजों का बढ़ावा नहीं दे सकता, और मैं जितने यूटूबर हैं, जितने यूटूबर हैं, जो निउ पबलिक सीटी किया, तो मैं किसी को नहीं छोड़ने वाला, ये किलियर जान लो, आप मेरा नूज मत बना, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपके नूज से मेरी जीवन नहीं चलती है, मेरे गाईकी के बदवलत चलती है, मैं अच्छा गाता हूँ तो दुनिया सुनत अच्छा नाचता हूँ तो दुनिया देखती है, ये जब नूज नहीं था, तो क्या मेरा अस्तित्व नहीं था, मेरा जितने भी गाने पहले हीट हुए थे, तो आपके नूज के बदवलत तो हुए नहीं भई, और प्लीच, अब बरदास से फाजूल हो रहा है, हर चीज क सफाई मैं आ कर दूँ, ये मैं नहीं कर सकता, ठीक है, आप किसी को भी कॉमेंट में, किसी को भी आप गाली देंगे, उसका भूबतान आपको करना पड़ेगा, और मैं जहां तक खास करकी मैं किलियर बोल रहा हूँ, मेरे प्रती, अगर किसी ने भी कोई निगेटिव किया, तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं हूँ, आज से देख लो, ये मैं पुरा इंडिया, इंडियन गर्मेंट के तरफ से मैं अपनी सारी चीजों को रजिस्टर करा के, इसलिए दो महीने पहले मंगाया हूँ, फिर एक बार आपको दिखाता हूँ, ये देख लो, जो देख लिए, ये ये, ये सलाह देने के लिए मैं सिर्फ लाई बाया था आप सबके, क्योंकि आज बहुत दुख हुआ है मुझे, और इतना दुख हुआ है कि पूरे खंदान अंदर जाएंगे, छोड़ूंगा नहीं मैं, बरदास से फाजूल है, और सबकी अपनी मा बहन होती है, और सबकी मा बहन बराबर होती है, सबकी मा बहन, हम उसी कोक से पैदा होते हैं, उसी जगह से निकलते हैं, हर आदमी, और हम उसी की इज़त नहीं करते हैं, तो हमें जीने का कोई मतलब ही नहीं बनता है, आप गाईए आपको कोई नहीं रुका है, आप गाईए तकलीफ ना हो, तो आपका मनोरंजन सार्थक है, वो मनोरंजन सार्थक है तब जब उससे किसी को तकलीफ नहीं, आप मनोरंजन किसी को गाली देगर करोगे, किसी की मा बहन की, किसी की बेटी की, किसी की मा बहन की, किसी की बहुजाई की, मैंने आप किसी को गाली दे कर आप मनो रजन करोगे यह कौन सा रिजने भाई आप जिस कोक से निकलते हो क्या आप अपने मा को गाली दोगे जिस कोक से आपकी बेहन निकले है क्या उस बेहन के नाम लेकर गाली दोगे आप जिस बेटी को पैदा करते हो क्या उस बेटी के नाम लेकर गाली दोगे नहीं दोगे नहीं तो आपकी बेटी बेटी है आपकी मा मा है आपकी बहन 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 दूसरे की बहन बेटी ये इनसान नहीं है प्लेज और भी इंडिस्टी है साउथ इंडेस्टी भी है, कलकत्ता के भी इंडेस्टी है, उरिशा के भी इंडेस्टी है, इतना गचड़ा नहीं होता है, क्यों इसे कर रहे है आप लोग, आप अपनी बाते सलिंता से नहीं रख सकते, किसी को गाली दे दो के तभी समझ में आएगा ज़िए गलत है, उसको प्यार से भी समझा सकते हूं, आपको अच्छा नहीं लगा, तो मत कमेंट करो, क्या फरक पड़ता है, आपके कमेंट के बाद दौला तो थोड़ी जिन्दा है, यार। हम मैं सारी अपने भगवान से जितने भी मुझे मुझे भगवान से प्रात्ना करता हूँ भाई आप लोग मेरे लिए इश्वर हो मैं आप सबसरी वेस्ट करता हूँ कि प्लीज अगर आप मुझे प्यार करते हो तो आप किसी को गाले मत दो आप अपनी बाते रखो गलत आपको लगता है तो आप अपनी बाते रखो लेकि उसका भी एक तरीका उस तरीके के साथ उसको पुरूफ करो कि ये गलत है गाली देकर उसको सर्मिन्दा मत करो उसमें मेरी बदनामी होती है आप मेरे साथ फोटो लगा के और किसी को गाली दोगे तो दुनिया तो यही सोचेगी नहीं जो खेसारी लालिया दो करवा रहा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज आप ऐसा मत करो और प्लीज कुछ लोग हैं जो फोन रेकॉर्डिंग भी करते हैं और रेकॉर्डिंग करते हो तो यार अगर तुमसे कोई बात भी करता है तो रेकॉर्डिंग मान की चलो जो कोई गलती करता है तो तुम किस लेवल के हो भाई मत करो ये सब चीज़े यार उससे हमारे भजपुरी बदनाम हो रही है प्लीज, मत करो तो मैं सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ किसी के माँ बहन के लिए अपने माँ बहन की तरह सम्मान करो किसी की भी यो माँ बहन क्यों न हो हम किसी के लिए गाना क्यों गाएंगे यार उभी किसी की बेटी है उभी किसी की माँ है हमारी माँ माँ है हमारी बेटी बेटी है हमारी बेहन बेहन है अगर गंदा गाना गाके ही दुनिया में स्टार बनना है तो फिर ठीक है उसके लिए तो मैं कुछ नहीं बोल सकता वो तो आपकी सोच है और आपकी परवरीश आपकी पैदाईस और आपका संसकार है बट किसी के बेटी बहन के लिए कोई गाना कोई भी आदमी चाहे किसी को मा बहन की गाली जो दी रहे हैं आप एक बार अपनी मा बहन के तरब भी देख लिया करो मैं यही कहने चाहता हूँ और प्लीज एक बार आखरी बार फिर से बोल रहा हूँ मेरे नाम पे मेरे फोटो पे खेसारी खेसारी लाल खेसारी लाल लिया दो तो फिर जैराम जी के इसके बाद हम हम नहीं हमारा ओकील आप से बात करेगा और शिर्फ ओकील आप से ही नहीं पूरे खंदान से बात करेगा क्योंकि मैं किस शिर्फ आप पे नहीं करूँगा एक्सन शिर्फ आप पे नहीं लेने वाला पूरे खंदान को लपेट दोंगा और पूरे जिवन के लिए दू-चार बीस-पचीस लग खर्चों होई न तरह अप़ तो कर दे बाबु हम हमके कोई दिकत नहीं खे हमरे जनता रुपी भगवान हमरे की चंदा देखे हमरे के बढ़ाओ लेबा बहुत बड़ा बनो लेबा तो यह जनता पर विश्वास बाहम के यह जनता हमेशा मुझे हमरे के प्यार करी का ऐसे कि जनता में अगर वीस लग कमाई ले न तो दस लग खर्चा करे की भी छमता रखी ले अजयों दस लख बचल भग तहरा पक़ा दे ता करा अगर कि अगर परीवार के आदमी बना दे पुरा जिवन जिल में सडवा दे रिक्रेस्ट हाथ जोड़के प्लेज बस लब यू अगर किसे को नियोग बातों से तकलीफ हुई होगी तो उसके लिए भी छमा पुरा आप लोग मत बरबाद करो, मत करो प्रेश, अपनी बाते रखो सलिंता के साथ, जिसमें सब को अच्छा लगे, और अगला समझ भी जाए कि हाँ ये गलत हुआ है, किसी को गाली गलोज करके, किसी के लिए गाना गाके, किसी को इंटर्टेंड करने के लिए किसी और कि हम नीच दिखा दे, ये ठीक नहीं है, आप अपने माभाण के तरभी देख लिया करो, फिर गाना गावा, आपकी भी माभाण है, सब की माभाण बराबर होती है, आप अपनी बाते रखो, आप आजाद हो, बसरते आपके बातों से किसी को तकलीफ ना पहुँचे, इसका भी ख्याल आपको रखना पड़ेगा, निउज रिपोर्टर, जितने भी हैं, सब को प्रणाव, बसरते आप इस सोच लिजिए, आप मेरे अपने हैं, तो भी आपके लिए बोल रहा हूं, और मुझे बोसंद नहीं भी करते हैं, तो आपके लिए भी बोल रहा हूं, सब के लिए बोल मेरी जीवन है, तो सौरी, दो चार दस निउज बनाने के बदावलत मेरी जीवन नहीं चलती है, मैं जितने भी निउज रिपोर्टर हैं, चायो गलत हो, ये सई हूं, आपके निउज से मेरा जीवन नहीं चलता है, और मेरे वो जैसे आपका चैनल चलता है, तो आइनध olması ख कर लिया हूँ अब नहीं हो पा रहा है ऑप मेरी जनता-रपी भगवान जितनी भी मुझे मुहबत करते हैं मैं आप सब्सक्री कर रहा हूं कि किसी को आपको गाली देने की जरूरत नहीं है आप अपनी बाते रखिए लेकि उसको सलिंता के साथ रखिए ये नहीं कि आप किसी को गाली दे दिजी आप अच्छी बाते करिएगा तो मैं आपके बचाओं में हमेशा खड़ा रहोंगा आप अगर गंदा किसी को लंगविज बोलिएगा किसी को गाली दिजीएगा तो मैं आपके बचाओं में जीवन में नहीं आने वाला ये आज किलियर बोल रहा हूँ और मैं आपके साथ नहीं हूँ जो किसी और की इज़त नहीं कर सकता जो अपनी इज़त नहीं कर सकता ये जान लो और आज के बाद से कोई भी नियूज मेरे खिलाफ किसी ने भी बनाया मेरे नाम के खिलाफ मेरे चेहरे के खिलाफ तो फूरी खंदान को लपेड़ दूँगा मैं उसके लिए दूचार पांच दस बिस बचीस लाख रुप्या खर्चा कर दे बागू अब हमरे कर में मैं इस वीडियो को पोस्ट करूँ कि आउल्डी मैंने आगाज कर दिया था इसके बाद ये चीज़े हुई है ठीक है तो लवी आल जितने भी मेरे भगवान सुरुपी जनता है सब को प्रणाम कल एक मेरा गाना और रिलेज हो रहा है तो आप उसको धिर सरा प्यार और आशरबात दिजिए और अपने भाई को ऐसा ही दिल में रखें लवी आल